खुश रहना और खुश दिखना दोनों में बहुत बड़ा अंतर होता है। जरूरी नहीं कि हर गलती करके और फिर खुद सीखा जाए, अगले को बर्बाद होते देखकर भी हम सीख सकते हैं, और अगर अपनी ही गलती से सीखेंगे तो ये ज़िंदगी छोटी पड़ जाएगी। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। अब क्लास की क्वालिटी बदल चुकी है, बिल्कुल सही सुना आपने। अब हम आपको क्वांटिटी नहीं क्वालिटी देते हैं। पूरा क्लास को देखना है, बीच में छोड़ के कतई नहीं जाना है। आगे बढ़ें, डेली क्लास के लिए टेलीग्राम पे हमें जरूर ज्वाइन कर लें, फ्री क्लास होती है। आइए, त्रिभुज और आयत में क्या संबंध होता है, relation between triangle and rectangle. साथियों कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से हम इसको समझेंगे। सबसे पहले देखिए, कह रहा है कि एक आयत जिसकी लंबाई 6 सेंटीमीटर है और चौड़ाई 4 सेंटीमीटर है, ठीक है। आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और उसके बाद विचार कीजिए, सोचिए, गेस करिए। क्या गेस करना है? कह रहा है कि विचार कीजिए यदि आयत में एक विकर्ण, विकर्ण मीन्स होता है डायगोनल, एक क्या हो, डायगोनल को खींचा जाए तो इस प्रकार बने दो समान समकोण त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा, ठीक है, आयत के क्षेत्रफल में क्या संबंध होगा, यानी जो ये बनेगा, कहाँ गया, एक मिनट एक मिनट, ये कहने का इनका ये मतलब है, रुको मैं बना देता हूं। इस तरह से जो बनेगा फिगर, ध्यान देना मेरे भाइयों, इनका ये कहना है कि अगर हम ऐसे दो क्या बनाएंगे, rectangle, सही खींचा है ना, कोई दिक्कत नहीं। इनका ये भी कहना है इसमें कि हम इसमें एक डायगोनल खींच देंगे, ठीक है भैया। तो ये जो विकर्ण है हमेशा इसको क्या करता है, दो बराबर भागों में बांटता है। सीधा यहां से जाना चाहिए, ध्यान रहे हल्का मेरा तिरछा हो गया है, समझ रहे हो ना। ये क्या है, एक आयत है, एक rectangle है, ये इनको दो triangle में बांट रहा है, आधा आधा। कैसे, देखना समझना। ये बीच की जो लाइन गई है मेरे भाई, ये बीच वाली जो लाइन गई है ना बाबू, ये ए चल जा, ये जो लाइन गई है ना, ये इनको दो बराबर बराबर पार्ट में बांट रही है। अगर इनके हम नाम कुछ ऐसे रख दें, ए बी सी डी, तो यहां पर आप देखो एक त्रिभुज बन रहा है, एक नहीं बन रहा, दो बन रहा है। कौन कौन सा भैया, एक त्रिभुज तो ये बन रहा है, मैं आपको थोड़ा इसको पोत के दिखा देता हूं रंगीन करके। देखो दो triangle बन रहा है, एक तो ये बन रहा है, ठीक, आ, ये देखो बन गया ना, एक ये बन रहा है, एक ऊपर वाला बन रहा है ब्लैक वाला।
सभी समझ रहे हो ना? तो क्या बन रहे हैं, दो triangle बन रहे हैं। समझना है आज बहुत मजेदार तरीके से, याद रखना। दो त्रिभुज बन रहा है, एक त्रिभुज ये बन रहा है, एक त्रिभुज मैं और दिखा देता हूं, आप लोग देख ही रहे हो तो फिर लगे हाथ देखो, एक ये भी बन रहा है। तो इनमें क्या हमें करना है भैया, ये चीज समझना आप सभी प्यार से। इसमें क्या करना है बाबू, इसमें कह रहा है कि क्या रिलेशन है वो हमें निकालना है। हाँ अब देखो मैं मोटा मोटा आपको बता देता हूँ, पूरा काहे को रंगू नहीं तो ये खराब हो जाएगा, एक में मिल जाएगा, जाने दीजिए। आप समझ गए जो मैं कहना चाहता था वो आप समझ गए ना। इन दो त्रिभुजों का जो क्षेत्रफल होगा ना भैया, अलग अलग, वो पूरे इस आयत के क्षेत्रफल के बराबर होगा। एक छोटा सा उदाहरण समझ लीजिए। अगर मैं कहूं कि भैया बाबू प्यारे मेरे, पहले त्रिभुज जो ग्रीन कलर है, अगर इसका क्षेत्रफल चार सेंटीमीटर स्क्वायर है और इसका भैया चार सेंटीमीटर स्क्वायर है, सिंपल सी बात है, दोनों का बराबर ही होगा एरिया, आधा आधा कट रहा है ना वो। तो जो पूरे आयत का क्षेत्रफल होगा, कंप्लीट rectangle का जो एरिया होगा वो आठ सेंटीमीटर का स्क्वायर होगा। समझ गए? यही कंसेप्ट होता है इसमें बस, कि एक जो विकर्ण होता है वो आयत को पहले तो दो बराबर भागों में बांटता है, ये क्या करता है, दो बराबर भागों में इसको बांट देता है, और दूसरा इस तरह से जो ये बराबर भाग होते हैं, ये और ये वाले, इनके जो क्षेत्रफल हैं वो पूरे आयत के क्षेत्रफल के योग के बराबर होते हैं। यही कंसेप्ट था, समझ गए? इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं कई, वो क्वेश्चन मैं कराऊंगा, अभी टेंशन नहीं लेने का है। इनको देख लो क्या कह रहा था, क्वेश्चन दिया था इसमें, इसमें छः और चार दिया गया है, तो इसको रख करके चलो निकाल के दिखा देता हूं, हल करके। अभी तो मुंह से बता रहा हूं, पता नहीं सही बताया कि गलत, सिद्ध करके देखो, मैथ की यही अच्छाई है, बाप से बेटा, बेटे से बाप का पता लगा जाता है इसमें। आइए दिखाते हैं कैसे। चार और छः दिया है, चलो चल भैया, चार और छः दिया है तो चार और छः रख लेंगे। आ जाओ, हम बैक में आते हैं, चार और छः रखते हैं, ठीक है। चार और छः, चलो चल भाई, चल भाई, ये चार दिया है, ये ये चार दिया था भैया बाबू, ये चार नहीं दिया था यार, ये मेरे भाई आ, ये छः दिया था, ठीक है। सबसे पहले हम इस पूरे आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे, ठीक है। पूरे आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे तो हम इसमें अभी इसको विकर्ण को भी हटा देते हैं, तो चलो, आयत का क्षेत्रफल सबको पता है, बोलो, सब पढ़ाया हूं। आयत का क्षेत्रफल क्या होता मेरे भैया? बताया था कि किसी भी बंद आकृति की लंबाई चौड़ाई के गुणनफल को क्षेत्रफल कहते हैं। ऐसा तो नहीं था, ऐसा था कि किसी बंद आकृति द्वारा जितना क्षेत्र इसके अंदर घेरा गया वही इसका क्षेत्रफल है, है ना। जैसे हम कमरे में होते हैं तो जितना हमारे कमरे में जगह है वही हमारे कमरे का एरिया है, सिंपल है। तो इसके लिए क्या करते हैं, लंबाई का एक ले लेते हैं, चौड़ाई का गुणा कर लेते हैं। तो छः गुणा चार बराबर कितना हो जाएगा, चौबीस सेंटीमीटर स्क्वायर। सेंटीमीटर स्क्वायर का है को लगता है, बता चुका हूं, क्योंकि इसका जो इकाई दिया है वो सेंटीमीटर में है और सेंटीमीटर का सेंटीमीटर में गुणा होता है, इसलिए स्क्वायर हो जाता है। ठीक है, अब एक बात बताओ तुम, पता है क्या, पूरे आयत का चौबीस आया ना। अब अगर इस आयत को दो बराबर पार्ट में बांटें और दोनों का अलग अलग त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालें और उसको जोड़ें, समझ रहे हो, तब इसके चौबीस के बराबर आना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो सही है, नहीं तो गलत है, समझ रहे हो। तो चलो देखते हैं, चलो फट से इसको लिखो। आ, मैं देखता हूँ कहाँ से इसको करवाना था। हम्म लिखो लिखो फटाफट इसको लिखो लिखो, मैं प्रूव करके दिखाता हूँ। हम्म लिख लिया भैया, आगे बढ़े, चलो फिर आओ, चलो। तो अब हम आते हैं इसको सिद्ध करने पर। क्लास को एंड तक देखना, आज पढ़ा नहीं रहे, सिखा रहे हैं, एकदम घोल के पिला देंगे, बस देखते रहना लास्ट तक। बिल्कुल आज इसका आपको रसास्वादन मिलेगा। चलो ये दो क्या हो गए, त्रिभुज हो गए, triangle. ओके ओके, चलो भैया ये फोर है, ये सिक्स है, तो ये भी सिक्स है, इसको भी फोर लिख लो, इसमें कोई बुराई नहीं है। अब त्रिभुज जो बन रहा है वो क्या बन रहा है, हाँ क्या बन रहा है, समकोण त्रिभुज बन रहा है ना। बताओ, आयत का प्रत्येक कोण नब्बे होता है, तो ये भैया ये नब्बे है ना बबुआ, तो ये नब्बे है तो क्या बन रहा है, एक समकोण त्रिभुज बन रहा है कि नहीं बन रहा है ना। अगर इसको काट के हम अलग कर दें, निकाल दें इसमें से, तो क्या होगा, एक समकोण त्रिभुज होगा कि नहीं। देखो मैं काट के इसको निकालने की कोशिश करता हूं, देखो ये निकलता है क्या। ए भाई कट जा तू, कट जा यार, अरे नहीं कट रहा अरे बाबा ये। एक मिनट रुक जाओ, मैं काट के देखता हूँ, अगर कट जाए तो ठीक है। इसमें से अगर ये इसमें से कट जाएगा तो मैं इसमें से इसको निकाल लूँगा, नहीं कटेगा तो अलग बनाऊंगा। ये नहीं कटेगा ना, कट तुम इसी में घुसा रहा, घुसा रहा, घुसा रहा, इसी में मत कट। चलो देखो, मतलब तो आप मोटा मोटा वैसे समझ रहे हो, छोड़ो जाने दो। हम्म हमें क्या करना है, मैं यहाँ बना देता हूँ एक और।
इस तरह से जो हमारा आकृति बनी है मेरे भैया, यहाँ पर बी लिखा है, यहाँ पर डी लिखा है, यहाँ पर ए लिखा है ना, ये ये क्या है, नब्बे है, ये आपको छः दिया है, आपको चार दिया है। अब बताओ इसको निकाल लोगे कि नहीं? अरे पाइथागोरस प्रमेय लगा के निकाल लोगे ना, लेकिन उसका तो हमें काम ही नहीं है। क्यों? क्यों काम नहीं है? क्योंकि हमें क्या करना है, इसका क्षेत्रफल निकालना है। तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है बताओ? समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल आधार गुणे ऊंचाई होता है, क्या होता है बताओ? होता है ना? हाँ कर लोगे भाई, सिंपल है, एकदम सिंपल है। चलो तो देखो एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई यानी बी इंटू एच, तो one upon two into B का मान कितना है फोर, एच का मान कितना है, अरे यार हाइट और बी मतलब बेस, ठीक है, चाहे इसको इधर करो इधर करो कोई फर्क नहीं पड़ता है, फिलहाल मैं सीधा कर देता हूँ। तो ये लो ये लो ये लो, तो दो तिहाई छः, तीन चौका कितना हो गया बारह, यानी इसका क्या आया, ये बारह सेंटीमीटर स्क्वायर आया, पहला बारह आया ना भैया हो। अगर सेम माप है दूसरे वाले त्रिभुज का, उसका भी तो बारह आएगा, बोलो आएगा ना कि नहीं आएगा ना? तो हम क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं आयत ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर आयत ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ए सी डी का क्षेत्रफल, दोनों का क्षेत्रफल जोड़ देंगे, इसके बराबर आ जाएगा। बोलो आएगा कि नहीं? किसी को कोई तकलीफ है तो बता देना। जब टोटल आयत का चौबीस आया था, आया ना, आया ना, तो इसमें से जो मैंने एक त्रिभुज निकाला काट करके इधर, इसका कितना आया, बारह आया। तो भाई सिंपल सी बात है, इसको जोड़ेंगे तो चौबीस हो जाएगा। कैसे? पे यार अभी तो आधा का निकाला हूं केवल ना, हाँ आधा की निकाला हूं, जो आधा बचा उसको भी निकाल लोगे, हो गया डन। आगे बढ़ सकते हैं।